नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त राजन सनोडिया। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं general science सामान्य विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 प्रश्न, जो कि दोस्तों धातु एवं अधातु मतलब metal and non metal topic से मैंने आपके लिए लेकर आया हूं। देखिए दोस्तों, मैं आपको एक बात क्लियर बता देना चाहता हूं, पूरे हिंदुस्तान में कोई भी एग्जाम हो और जिसमें general science आती है तो उसमें क्वेश्चन NCERT से ही आते हैं। और ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है, 50 क्वेश्चन, ये total based on NCERT, NCERT पे बेस्ड है दोस्तों। NCERT की एक एक लाइन से दोस्तों एक एक सवाल बनता है, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पर दोस्तों आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो विभिन्न एग्जामों में पूछे गए हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, निम्न में से किस धातु को चाकू से भी काटा जा सकता है? जैसे हम पनीर को काटते हैं ना चाकू से, उसी प्रकार से दोस्तों ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है। देखिए दोस्तों, आमतौर पर क्या होता है, धातु जो होती है ना वो बहुत कठोर होती है। उदाहरण के लिए दोस्तों आप देख लो, लोहा हो गया, ठीक है, आप देख सकते हो सोना, चांदी, ठीक, ये सब धातु होती है लेकिन कठोर होती है आमतौर पे या सामान्य तौर पे हम इसे कह सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक धातु ऐसी भी होती है जिसको हम चाकू से काट सकते हैं, मतलब मुलायम होती है। तो वो धातु कौन सी होती है? याद रखना दोस्तों, सोडियम भी होती है, लिथियम भी होती है और पोटेशियम भी, ठीक है। क्या? लिथियम, सोडियम, पोटेशियम और एक और धातु होती है दोस्तों सीजियम। कौन सी? सीजियम। तो ये चार धातु ऐसी धातु हैं दोस्तों जो बहुत ही मुलायम होती है और इनको क्या चाकू से भी काटा जा सकता है, जैसे हम पनीर से काटते हैं। इसलिए क्वेश्चन नंबर 1 का राइट आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी, ठीक। याद रखना, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम और सीजियम को चाकू से भी काटा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 2 है, निम्न में से किस धातु का घनत्व इतना कम है कि पानी में तैरता है? आमतौर पे दोस्तों याद रखना, धातु का घनत्व ज्यादा होता है, ठीक है। जैसे आप उदाहरण के लिए लोहा ले लो, लोहा एक धातु है लेकिन उसका घनत्व बहुत ज्यादा होता है, ठोस होता है। लेकिन दोस्तों एक धातु ऐसी भी होती है, ठीक है, मतलब एक नहीं कुछ धातुएं ऐसी भी होती है जिनका घनत्व बहुत कम होता है और वो क्या होती है, पानी में तैरती हैं। तो वो कौन कौन सी धातु है? ये उपर्युक्त सभी, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम। मतलब दोस्तों जिनको चाकू से काटा जा सकता है उनका घनत्व भी कम होता है। और इसका कारण ये होता है दोस्तों कि इन धातुओं में क्या होता है, धात्विक बंध जो होता है दोस्तों बहुत कमजोर होता है। क्या होता है? धात्विक बंध बहुत कमजोर होता है। इसके कारण से दोस्तों याद रखना, इन्हें चाकू से भी काटा जा सकता है और ये पानी में तैरने लगती है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। कमरे के ताप पर द्रव धातु है। देखिए दोस्तों, आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूं कि जितनी भी धातु होती हैं वो सभी क्या होती हैं, ठोस अवस्था या गैस अवस्था में होती हैं। लेकिन एक धातु ऐसी होती है दोस्तों जो कमरे के ताप पर, मतलब सामान्य ताप पर क्या होती है, द्रव अवस्था में होती है, लिक्विड फॉर्म में होती है।
याद रखना दोस्तों, धातु अधातु में यदि कोई भी आपको फैक्ट अपवाद का मिलता है, किसका अपवाद का मिलता है, तो वो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है, ठीक, उससे क्वेश्चन अवश्य पूछे जाते हैं। तो याद रखना दोस्तों, अपवाद है एक कौन सी धातु है? पारा। कौन सी धातु? पारा, या जिसे हम कहते हैं मरकरी, और इसका सिंबल होता है दोस्तों Hg, या इसे हम हाइड्रोजन भी कहते हैं, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों, कमरे के ताप पर द्रव धातु की बात कर रहे हैं हम, तो धातु है पारा। क्या है? पारा है। लेकिन सभी अन्य धातुएं क्या होती हैं? ठोस या गैस होती है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कमरे के ताप पर अभी हमने धातु देखे थे, ठीक है, अब अधातु है। तो अधातु की बात आए दोस्तों तो याद रखना ब्रोमीन। कौन सी? कमरे के ताप पर द्रव अधातु कौन सी होती है? ब्रोमीन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अधातु जिसमें चमक होती है, ठीक है, क्या एक अधातु जिसमें चमक होती है? देखिए दोस्तों, आमतौर पे क्या होता है, सभी धातु, क्या सभी धातु चमकदार होती है। कैसी होती है? धातुएं चमकदार होती हैं, और अधातुएं क्या होती है दोस्तों? ये चमकदार नहीं होती हैं, ठीक है। लेकिन एक अधातु है ऐसी भी है दोस्तों जिसमें चमक होती है, ठीक है, और वो कौन सी है? आयोडीन। कौन सी? आयोडीन, ठीक। आयोडीन युक्त नमक खाए हैं आपने? बिल्कुल, क्योंकि आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है। तो याद रखना दोस्तों, आयोडीन अधातु है, लेकिन इसमें क्या होती है? चमक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी अधातु विद्युत का सुचालक है? आमतौर पर दोस्तों सभी अधातु विद्युत की कुचालक होती हैं, जैसे लकड़ी हो गया, ठीक है, और प्लास्टिक हो गया, ठीक। लेकिन दोस्तों एक अधातु ऐसी भी होती है जो विद्युत का सुचालक है और उसका नाम है ग्रेफाइट। हीरा और ग्रेफाइट का नाम आपने सुना होगा दोस्तों, ठीक है। तो याद रखना हीरा और ग्रेफाइट क्या होते हैं? कार्बन के अपररूप होते हैं। लेकिन ग्रेफाइट जो होता है विद्युत का सुचालक होता है और ऊष्मा का भी सुचालक होता है, लेकिन हीरा, ठीक है, हीरा विद्युत का कुचालक होता है। कैसा होता है? कुचालक, मतलब इसमें से विद्युत प्रवाहित नहीं होती, लेकिन ग्रेफाइट से होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो आपको पता होगा 24 कैरेट, खरा सोना कहते हैं ना, 24 कैरेट का खरा सोना, ठीक, शुद्ध सोना कहलाता है। लेकिन आभूषण बनाने के लिए दोस्तों हम 24 कैरेट सोने का उपयोग नहीं करते, क्योंकि वो बहुत मुलायम हो जाता है, इसलिए 22 कैरेट, 20 कैरेट, 18 कैरेट आमतौर पर उपयोग किए जाते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लोहा पर जिंक की परत चढ़ाने की विधि को क्या कहते हैं? इस पे लोहा पर जिंक की परत चढ़ाने के लिए की विधि को क्या कहते हैं? तो याद रखना यशद लेपन कहते हैं। क्या कहते हैं? यशद लेपन कहते हैं, गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? गैल्वेनाइजेशन या यशद लेपन कहते हैं। और काय के लिए चढ़ा रहे हैं हम ये जिंक की परत? तो याद रखना किसके लिए? जंग से सुरक्षित रखने के लिए, लोहा को जंग से सुरक्षित रखने के लिए, ठीक है। अब जंग क्या होता है? आपने देखा होगा आपका गेट, ठीक है, पानी पड़ता है तो क्या हो जाता है? थोड़ा लाल कलर का हो जाता है, वही तो जंग लग जाते हैं, कहते हैं ना जंग लग गया पेंट कर दो, वही जंग है। तो लोहे पे जंग ना लगे इसलिए दोस्तों जिंक की परत चढ़ाई जाती है और इसे कहते हैं यशद लेपन या गैल्वेनाइजेशन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे मिट्टी के तेल में रखा जाता है? भैया मिट्टी के तेल में क्यों रख रहे हैं, पानी में क्यों नहीं रख रहे हैं? तो देखिए दोस्तों, मिट्टी के तेल में इसलिए रखा जाता है, उसका कारण मैं आगे बताऊंगा। तो कुछ धातु को रखा जाता है, तो सोडियम को दोस्तों मिट्टी के तेल में रखा जाता है। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा अभिक्रियाशील धातु है। हवा के साथ दोस्तों ऑक्साइड बनाती है और पानी के साथ दोस्तों इसमें विस्फोट हो जाता है, इसलिए इसको भैया चुपचाप मिट्टी के तेल में रख दो, केरोसिन में रख दो। ठीक, किसमें रख दो? मिट्टी के तेल में रख दो, केरोसिन में रख दो। इसके अलावा भी दोस्तों सोडियम हो गया और जितनी भी मैंने बताया था स्टार्ट में, ठीक, क्या सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, ये सभी धातु दोस्तों जो होती है, मैग्नीशियम होगा, ये बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील होती है, इसलिए इन्हें किसमें रखा जाता है? मिट्टी के तेल में रखा जाता है। निम्न में से कौन सबसे अधिक क्रियाशील है? देखिए दोस्तों, अभी मैंने बताया कि जो सोडियम है बहुत अधिक क्रियाशील धातु है, उसे कहाँ रखा जाता है? मिट्टी के तेल में रखा जाता है। अब यहाँ क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सबसे अधिक क्रियाशील है, तो याद रखना दोस्तों सबसे अधिक क्रियाशील की बात जब भी आएगी तो पोटेशियम, क्या सोडियम से भी ज़्यादा दोस्तों क्रियाशील कौन होता है? पोटेशियम होता है। पोटेशियम का साइन के होता है, 19 आपको पता होना चाहिए, इसका परमाणु क्रमांक होता है। हीलियम कैसा तत्व है भाई? अक्रिय तत्व है। अक्रिय गैसें आप पढ़ा होंगे दोस्तों, helium, neon, krypton, xenon, radon, ठीक, ये सब क्या होती हैं? अक्रिय गैसें होती हैं, क्योंकि इसका अष्टक पूर्ण होता है। तो हीलियम कैसा तत्व है? अक्रिय तत्व है, कोई रिएक्शन नहीं करता। सिलिकॉन क्या है? उपधातु है। क्या है? उपधातु। अब उपधातु क्या होती है भाई? जिसमें धातु और अधातु दोनों के गुण हो। क्या हो? धातु प्लस अधातु दोनों के गुण हो, उसे क्या कहते हैं? उपधातु कहते हैं। ठीक, तो याद रखना दोस्तों सिलिकॉन क्या है? उपधातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेफाइट विद्युत का क्या होता है? मैंने बता दिया था भाई, ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है। और हीरा कैसा होता है? कुचालक होता है। और हीरा और ग्रेफाइट दोनों क्या है? कार्बन के अपर रूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? याद रखना दोस्तों, बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है। एल्यूमिनियम का परमाणु क्रमांक होता है 13 और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की बात करें दोस्तों तो 2, 8 और 3 हो जाता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, लोहा को जिंक से लेपित करने की क्रिया को क्या कहते हैं? अभी मैंने बताया था गैल्वनीकरण। क्या कहते हैं? गैल्वनीकरण या यशद लेपन कहते हैं। किसको? लोहा को। काय के लिए? जंग से सुरक्षित करने के लिए। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, विद्युत अपघटन में इलेक्ट्रॉन मुक्त होता है क्या? एनोड पर। किस पे? एनोड पर। एनोड पर दोस्तों इलेक्ट्रॉन मुक्त होता है विद्युत अपघटन में। ठीक है, याद रखिएगा। तांबा और जस्ता की मिश्र धातु को क्या कहते हैं? Very very most IMP question, कई एग्जाम में कई बार पूछा गया है, हजारों बार पूछा गया है ये क्वेश्चन। ठीक है, तो याद रखना तांबा, तांबा मतलब दोस्तों उसको क्या कहते हैं? कॉपर भी कहते हैं भाई। कॉपर मतलब Cu, तांबा को कॉपर भी कहते हैं और उसका साइन होता है Cu, plus जस्ता मतलब Zn, Cu plus Zn मतलब कॉपर और तांबा मिलकर क्या बनते हैं? कॉपर और तांबा मिलकर क्या बनते हैं? पीतल बनते हैं। पीतल के बर्तन आते हैं ना, वही पीतल के बर्तन बनते हैं कॉपर और तांबा को मिलाने, कॉपर और जिंक को मिलाने से। नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉपर के साथ टिन। देखिए कॉपर के साथ हमने क्या मिला रहे थे? अभी हम मिला रहे थे कॉपर के साथ जस्ता, ठीक। अब कॉपर के साथ टिन मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा दोस्तों? कांसा। क्या बनेगा? कांसा। कांसा के भी बर्तन आते हैं, पीतल के भी बर्तन आते हैं, लेकिन याद रखना दोस्तों कांसा में क्या होता है? कॉपर के साथ टीन मिलता है। क्या मिलता है? टिन मिलता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है लेड और टिन। देखिए अब हमने कॉपर और टिन देखे थे तो कांसा, अब लेड और टिन मिल जाएगा तो सोल्डर। क्या होता है? सोल्डर। इसका उपयोग कहाँ के लिए होता है? सोल्डरिंग के लिए होता है, ठीक है। आपने देखा होगा दोस्तों सोल्डरिंग के लिए इसका उपयोग होता है, सोल्डर का उपयोग होता है। और लेड और टिन की मिश्र धातु होती है सोल्डर। अब मिश्र धातु क्या होती है आपको पता होगा ना कि दो धातु को मिला दिए जाए या अधातु और धातु को मिला दी जाए तो क्या हो जाता है, वो क्या हो जाता है? मिश्र धातु हो जाता है। लोहा निकल क्रोमियम ये बनता भैया, इसको कहते हैं हम क्या कहते हैं? इसको कहते हैं स्टील। क्या कहते हैं? स्टील, और इस्पात भी कहते हैं, ठीक है। तो याद रखना लोहा निकल और क्रोमियम को मिलाने से स्टील बनता है, ठीक है, या इस्पात बनता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचाने के लिए कौन सी विधि उपयुक्त है? लोहे के फ्राइंग पैन, पैन मतलब क्या होता है दोस्तों? पेन लिखने वाला नहीं रे भैया, पेन मतलब आपने सुना होगा, गर्ल होंगी तो समझ जाएंगी, पेन मतलब होता है तवा। क्या होता है? तवा को जंग से बचाने के लिए कौन सी विधि उपयुक्त है? ग्रीस लगा के, ग्रीस लगाएंगे तवा में, गलत। पेंट लगा के, ये भी गलत। जिंक की परत चढ़ाकर, बिल्कुल सही, मतलब जिंक की परत चढ़ाकर दोस्तों लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचाया जाता है। खाद्य पदार्थों के डिब्बों पर जिंक की बजाय टिन का क्या होता है? लेप होता है, ठीक है, टिन का लेप होता है क्योंकि, ठीक। चलिए दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा क्योंकि टिन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील है। क्या हो जाएगा आंसर? जिंक की अपेक्षा, टिन की अपेक्षा जिंक अधिक क्रियाशील होता है। किसकी अपेक्षा? टिन की अपेक्षा जिंक अधिक क्रियाशील होता है, इसलिए किसका उपयोग करते हैं हम? जिंक का नहीं करते हैं, टीन का उपयोग करते हैं खाद्य पदार्थों के डिब्बों पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्बोनेट अयस्क से धातु के ऑक्साइड को प्राप्त करने की विधि को क्या कहते हैं? तो याद रखना दोस्तों निस्तापन कहते हैं, निस्तापन कहते हैं। मैंने डिटेल वाली क्लास में दोस्तों सब पढ़ा चुका हूँ, निस्तापन क्या होता है, भर्जन क्या होता है, अयस्क क्या होता है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों मैंने आपको और भी बहुत सारी चीज़ें बिल्कुल पढ़ा चुका हूँ, ठीक। आप यदि क्लास नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाओ, वहाँ आपको सब मिलेगा भैया, निस्तापन भर्जन क्या होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, सल्फाइड अयस्क से धातु के ऑक्साइड प्राप्त करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो भर्जन कहलाती है। क्या कहलाती है? भर्जन कहलाती है। सिनेबार किसका अयस्क है? सिनेबार पारा का अयस्क है। मरकरी या इसको पारा भी कहते हैं, Hg हाइड्रोजनम से इसको प्रदर्शित करते हैं।
एक्वा रेजिया में HCl एवं HNO3 मतलब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल का अनुपात कितना होता है? तो 3:1 होता है। कितना होता है? 3:1 होता है। लेकिन याद रखना पहले HCl फिर इसके बाद HNO3 मतलब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल का अनुपात 3:1 होता है। एक्वा रेजिया जिसे अम्ल राज भी कहते हैं, जो सोना और प्लेटिनम जैसी धातु को गलाने में भी सक्षम होता है। क्लियर। चलिए, निम्न में से कौन उभयधर्मी ऑक्साइड है? उभयधर्मी मतलब दोस्तों दोनों अम्लीय और क्षारीय दोनों प्रकार की प्रकृति को प्रदर्शित करता है। तो उसका आंसर हो जाएगा दोस्तों Al2O3 मतलब एल्यूमिनियम ऑक्साइड। क्या हो जाएगा? Al2O3 मतलब एल्यूमिनियम ऑक्साइड उभयधर्मी ऑक्साइड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी धातु तार के रूप में उपयोग होता है? तो तांबे के तार। किसका तार? तांबा का तार, मतलब तांबा मतलब कॉपर, कॉपर मतलब Cu, Cu मतलब 29, इसका परमाणु क्रमांक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, किस धातु का दहन चमकदार श्वेत ज्वाला के साथ संपन्न होता है? तो याद रखना दोस्तों किस धातु का होता है, याद रखना किस धातु का होता है, मैग्नीशियम का होता है, Mg का होता है। परमाणु क्रमांक कितना होता है? 12। तो इसका दहन चमकदार श्वेत ज्वाला के साथ संपन्न होता है। कौन सी धातु ऑक्सीजन से अभिक्रिया नहीं करती है? बड़ा जबरदस्त सवाल है, तो याद रखना दोस्तों सोना। क्या सोना, इसको Au से प्रदर्शित करते हैं, इसका नाम होता है ओरम। सोना मतलब ओरम, Au से प्रदर्शित करते हैं। और सोना एक ऐसी धातु है दोस्तों जो ऑक्सीजन से अभिक्रिया नहीं करती है। कौन सी धातु जल में डालने पर तैरती है? क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर हो जाएगा कैल्शियम। कैल्शियम मतलब 20, 20 मतलब दोस्तों ये जल में तैरती है। क्या होती है? कैल्शियम धातु जल में डालने पर तैरती है, मतलब इसका घनत्व कम होता होगा। धातुओं का गलनांक सामान्यतः होता है उच्च होता है, हाई होता है। कैसा होता है? धातु का गलनांक हमेशा हाई होता है। लोहा पिघला के देख लो दोस्तों तो उसका गलनांक बहुत हाई होगा। किस धातु का गलनांक सबसे कम होता है? देखिए दोस्तों आमतौर पर धातु का गलनांक उच्च होता है, लेकिन कुछ धातु ऐसी होती है, मैंने बताया ना जहां भी अपवाद आ जाए वहां पर क्वेश्चन बनता है। इसलिए किस धातु का गलनांक सबसे कम होता है? तो गैलियम और सीजियम दोनों धातु का गलनांक सबसे कम होता है। ठीक, बहुत जल्दी पिघल जाती हैं। यदि आप इसको दोस्तों हथेली में भी रख लोगे, ठीक है, हथेली में भी रख लोगे तो ये हथेली में बॉडी टेम्परेचर से गैलियम और सीजियम दोनों क्या होती हैं, पिघल जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्बन का कौन सा अपरूप सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है? क्वेश्चन नंबर 34 है, कार्बन का कौन सा अपरूप सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है? तो हीरा दोस्तों, हीरा आपने सुना होगा कि कार्बन का अपरूप होता है। हीरा, ग्रेफाइट, ग्राफीन, फुलरीन, ये सब किसके रूप हैं? कार्बन के अपरूप हैं। और सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ कौन सा होता है? हीरा होता है, डायमंड होता है। किस धातु का गलनांक धातुओं में सबसे उच्च है? ठीक है, बड़ा जबरदस्त सवाल है ये, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो याद रखना दोस्तों टंगस्टन। क्या? टंगस्टन का गलनांक, किसका गलनांक? टंगस्टन का गलनांक धातुओं में सबसे ज्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकांश अधातु ऑक्सीजन के साथ मिलकर ऑक्साइड बनाते हैं जो जल में घुलकर बनाते हैं। क्या बनाते हैं भाई बताइए? क्वेश्चन नंबर 36 का नंबर हो जाएगा अम्ल बनाते हैं, एसिड बनाते हैं। क्या बनाते हैं? एसिड बनाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, धातु के ऑक्साइड कैसे होते हैं? तो याद रखना दोस्तों, अधातु के ऑक्साइड तो हो गए अम्लीय और धातु के ऑक्साइड हो जाते हैं क्षारीय। कैसे होते हैं? क्षारीय होते हैं, एल्कली होते हैं, एल्कली होते हैं, एल्कली होते हैं। अत्यंत ताप पर भी ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं, तो सोना और चांदी दोस्तों चाहे कितने भी ताप बढ़ा दो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं करते, इसलिए उपयुक्त दोनों इसका आंसर हो जाएगा। एल्यूमिनियम पर ऑक्साइड की मोटी परत बनने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं जो उसे संचारण से बचाती है? तो एनोडीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? एनोडीकरण कहते हैं। इसको एल्यूमिनियम पर ऑक्साइड की मोटी परत जो उसको संक्षारण से बचाती है, मतलब जंग लगने से बचाती है। जल के साथ अभिक्रिया करके धातु ऑक्साइड बनाती है और कौन सी गैस उत्पन्न करती है? तो याद रखना दोस्तों, हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है, H2 gas उत्पन्न करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, धातुओं को कौन सा युग्म में ठंडे जल के साथ तीव्र गति से अभिक्रिया करते हैं? धातुओं का कौन सा युग्म ठंडे जल के साथ, मतलब शीतल जल के साथ तीव्र गति से अभिक्रिया करता है? तो सोडियम और पोटेशियम, सोडियम का 11, पोटेशियम का परमाणु क्रमांक 19 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, कौन सी धातु न तो ठंडे जल के साथ और न ही गर्म जल के साथ अभिक्रिया करती है? तो याद रखना दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त तीनों, मतलब एल्यूमिनियम ले लो, चाहे आयरन ले लो, चाहे जिंक ले लो दोस्तों, तीनों धातु जो होती हैं क्या होती है, न तो ठंडे जल के साथ और न ही गर्म जल के साथ अभिक्रिया करती हैं। अब इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लो दोस्तों, प्लेटिनम को सफ़ेद सोना कहा जाता है, सिल्वेनाइट और काल्वेराइट सोना के अयस्क होते हैं, झूठा सोना या बेवकूफ़ों का सोना आयरन पाइराइट्स को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? आयरन पाइराइट्स को दोस्तों झूठा सोना या बेवकूफ़ों का सोना कहा जाता है। आयरन पाइराइट्स मतलब FeS2। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, सोने का कृत्रिम रूप रोड गोल्ड होता है। क्या होता है? रोड गोल्ड कहते हैं ना, रोड गोल्ड का सोना पहनती है वो लड़की, ठीक। तो रोड गोल्ड मतलब होता है कृत्रिम रूप, सोना जैसा दिखता है, ठीक है। इसमें क्या क्या होता है? कॉपर और एल्यूमिनियम होता है। कॉपर 70% होता है, कॉपर 90% होता है, एल्यूमिनियम 10% होता है और इसको कहते हैं रोड गोल्ड, ठीक। एल्यूमिनियम और कॉपर का मिश्र धातु होता है रोड गोल्ड। चांदी के चम्मच से अंडा खाओ तो मना करते हैं लोग। क्यों मना करते हैं? क्योंकि चांदी दोस्तों जो अंडे में उपस्थित गंधक होता है उससे अभिक्रिया करके काले रंग का एक पदार्थ बनाता है जिससे चम्मच नष्ट हो जाती है, या काले रंग का पदार्थ है सिल्वर सल्फाइड होता है। समझ गए? चांदी की चम्मच से अंडा खाओगे तो अंडा में पाया जाता है दोस्तों गंधक, अभिक्रिया होगी, काला रंग का पदार्थ बनता है, चम्मच खराब हो जाती है, नष्ट हो जाती है, और वो होता है दोस्तों सिल्वर सल्फाइड के कारण। सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग ब्लैक एंड व्हाइट, मतलब दोस्तों सफ़ेद और काली फोटोग्राफी में, पहले आती थी ना ब्लैक एंड व्हाइट फोटो, उसी में दोस्तों सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग किया जाता है। सिल्वर नाइट्रेट को दोस्तों लूनर कास्टिक भी कहा जाता है। किसको? सिल्वर नाइट्रेट को। आप चुनाव में जाते होंगे वोट डालने के लिए तो आपके जो उंगली में स्याही लगाई जाती है उसे ही कहा जाता है सिल्वर नाइट्रेट AgNO3, या इसे कहा जाता है लूनर कास्टिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में कॉपर की मात्रा हो जैसे अधिक क्या होगा? विल्सन रोग हो जाता है। कौन सा रोग? विल्सन रोग होता है कॉपर की मात्रा अधिक होने से। चूहों को जो विष होता है दोस्तों उसका नाम है जिंक फास्फाइड। सबसे हल्की धातु होती है लिथियम, सबसे भारी धातु होती है ओस्मियम। तो दोस्तों ये क्लास समाप्त होती है अब यहीं पर, ठीक है। अगली क्लास में दोस्तों मैं आपके साथ एक नए टॉपिक के साथ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आऊँगा और इसी प्रकार से आपको प्रैक्टिस कराऊंगा। देखिए दोस्तों, आप पहले डिटेल आपको पढ़ना ही होगा। क्या करना होगा? डिटेल पढ़ना होगा। और यदि आप डिटेल नहीं पढ़ना चाहते हैं तो चुपचाप फैक्ट को देखते जाओ, सुनते जाओ और याद करते जाओ, ठीक है दोस्तों। आशा करता हूँ आपको क्लास समझ में आई होगी, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, 100% छपने वाले क्वेश्चन हैं, ठीक है। यदि वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक जरूर कर देना भाई, ठीक है। और चैनल पर नए आए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। Thank you. जय हिंद, जय भारत।